Hello students, Gyan Box YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं अशोक द्विवेदी आज आपको त्रिकोणमिति की एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर टू बताने वाला हूँ और देखेंगे कि ये सवाल को कैसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले इसमें दिया गया है कि आकृति 8.13 में आपको tan P minus cot R की वैल्यू बताना है, ये क्या होगा। तो प्रीवियस वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ कि सबसे पहले जब तक इस त्रिकोणमिति के अंदर आप तीनों साइड्स को नहीं ज्ञात करेंगे तब तक आप इस वैल्यू को बता नहीं सकते हैं। मींस आपको यहाँ पे तीसरी साइड अननोन दी हुई है, इस साइड को निकालना होगा। इसको निकालने के लिए हम तरीका कौन सा इस्तेमाल करेंगे, जब भी यहाँ पे समकोणी त्रिभुज की बात आएगी आप पाइथागोरस प्रमेय को नहीं भूलेंगे। तो सबसे पहले हम ये मान के चलते हैं कि यहाँ पर ए आधार है और पी क्यू यहाँ पे लंब है और पी आर कर्ण है। कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है क्योंकि 90 अंश के सामने की भुजा होगी। तो ऐसे में यहाँ लिख लेंगे कि त्रिभुज पी क्यू आर में, त्रिभुज पी क्यू आर में यहाँ से के स्क्वायर बराबर L square plus A square, तो यहाँ पे यहाँ के की वैल्यू तेरह है, तेरह का स्क्वायर बराबर होगा एल की जगह पे बारह का स्क्वायर हो जाएगा प्लस ए स्क्वायर हमें पता नहीं है, तो ये हो जाता है 169 और यहाँ पे ये हो जाएगा 144 प्लस ए स्क्वायर। तो यहाँ से इसको हम माइनस करते हैं, 169 minus one forty four we got A square, तो ये आ जाएगा आपका 25, 25 equal to A square. Square जब इधर आएगा तो यहाँ स्क्वायर रूट बन जाएगा। Value of square root 25 is 5, hence we got A equal to 5, यानी ए हमारा 5 सेंटीमीटर आ जाता है। जब ये 5 आ गया, तीनों साइड्स इसकी वेल नोन हो गई, तो हमें देखना है टेन पी के लिए। सबसे पहले जब टेन पी देखते हैं तो पी देखने के लिए जहाँ से देखने के लिए बोलेगा, हमें अपनी आंखें यहीं पे लगा के और इसके सामने देखना होगा। तो इसके सामने देखेंगे तो ये जो क्यू आर है, क्यू आर यहाँ पे लंब मिल जाएगा, यानी क्यू आर भुजा जो हो जाएगी वो हो जाएगी लंब। इसके लंब मिल जाने पर दूसरी भुजा अपने आप आधार बन जाएगी, कर्ण भुजा बदलती नहीं है। इस तरीके से हम यहाँ देखेंगे सबसे पहले टेन पी बराबर, टेन पी बराबर देखने के लिए आपको हमने बताया था कि लाल बटे कक्का को आप मत भूलिए, यह एक ट्रिक है किसी भी रेशियो को याद करने के लिए। तो यहाँ पे हो जाएगा एल अपॉन ए, तो लंब हमारा बन गया है क्यू आर, और ए है हमारा पी क्यू। इस तरह से क्यू आर की वैल्यू हो जाएगी फाइव और पी क्यू हो जाएगा बारह और इस तरह से टेन पी की वैल्यू आ गई पाँच बटे बारह। इसके बाद दूसरी वैल्यू यहाँ पे है कॉट आर. कॉट आर के लिए सबसे पहले आर की बात कर रहे हैं तो हमारे आँख यहाँ पे लगेगी और आँख यहाँ पे लगा के जब हम देखेंगे तो यहाँ पे पी क्यू जो होगी वह पी क्यू भुजा हो जाएगी लंब। पी क्यू के लंब बन जाने पर क्यू आर आधार हो जाएगी। तो इस तरह से इसकी वैल्यू हमें पता है और कॉट आर के लिए आप इसी रेशियो को उलट देंगे, ये हो जाएगा कक्का बटे लाल। और इसमें जो तीसरा रेशियो है ये कॉट को रिप्रेजेंट करता है, मतलब आधार बटे लंब होता है। आधार यहाँ पे हो जाएगा, आधार यहाँ पे हो जाएगा हमारा पाँच और लंब है बारह, यानी ये भी हो जाएगा पाँच बटे बारह। तो क्वेश्चन में कह रहे हैं कि find the value of tan P minus cot R क्या होगा, तो यहाँ हम वैल्यू को प्लेस करेंगे। टेन पी की जगह पे है पाँच बटे बारह, कॉट आर की जगह पे है पाँच बटे बारह, तो ये पाँच बटे बारह में से पाँच बटे बारह जाएगा ज़ीरो, ज़ीरो इज़ द आंसर. इस तरह से ये सवाल हमने इजली बहुत आसानी से सीख लिया। ऐसे ही सीखते रहेंगे बहुत सारे सवालों को। आइए हमारे चैनल पर जुड़े रहिए और लगातार सीखते रहिए और अगले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।